जिलादिकारी विजेकिरन आनंद ने आदेश जारी कर स्ट्रिपर मसीन से भूसा बनाने पर लगे प्रतिबंद को ततकाल प्रभावस से हटा दिया है अब किसान खेतों में सौधानी बरतते हुए अपने खेतों में भूसा बना सकेंगे जियम ने पहले से लगे प्रतिबंद को शनिवार की शाम को हटा दिया है जिससे जिले की हजारों किसानों को सहूलियत होगी जिलादिकारी विजयकिरन आनंद ने आदेश जारी करते हुए किसानों से अपील किया कि खेतों में भूसा बनाते समय स्ट्रीपर मसीन का प्रियोग करते हुए सावधानी भरते हैं जिससे आग लगने के कारण किसी प्रकार के जानमाल का नुकसान ना हो जिलादिकारी ने पाँच अपरेल को आदेश जारी कर 30 अपरेल की खेत में मसीन से भूसा बनाने पर प्रतिबंद को प्रीपोंड कर 15 अपरेल कर दिया था जियम का कहना है कि वर्तमान समय में अधिकांस जगों पर खेतों में यहूं की फसल की कटाई के बाद अधिकांस किसान डीम से मसीन से भूसा बनाने देने की मांग कर रहे थे जिसका संग्यान लेकर शनिवार की साम को डीम ने यह निरदेश शारी किया है आपको पता दे कि हर साल गेहु के फसल के समय खेत ने भूसा बनाने वाली मसीन के कारण आग लगने की घटनाएं आम बात थी किसानों की लहलाहाती फसले आग में स्वाह हो जाती थी जिसको देखते हुए जीम ने खेत में इस च्टिपर मसीन से भूसा बनाने पर 30 अपरेल तक रोक लगाई थी फिर इस आदेश में संसोधन करके 15 अपरेल किया था अब जीम ने इसे ततकार प्रभाव से हटा दिया है इस आदेश का असर है कि इस रभी के सीजन में अभी तक खेतों में फसलों में आग लगने की जिले में इकका दुका ही घटनाएं हुई है